नमस्कार दोस्तों आप सब भी कई वाद फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल मम्मा एंड बेबी पर दोस्तों मुझसे बहुत साई लोग कमेंट करके या पूछते हैं कि मैं क्या हम यह पता लगा सकते हैं कि गर में लड़का या लड़की किस तरफ रहता है या फिर बाएं तरफ रहता है या फिर लड़की दाएं तरफ रहती है या पाएं तरफ रहती है दोस्तों यह सवाल लोगों के लिए वीडियो बनाओं और आप लोगों को बताओं कि आखिर आखिर सच्छा ही क्या है मैं यह निक होंगी कि सभी लोग गलत होते हैं बहुत लोग गलत होते हैं जानवच कि सिफ लड़का लड़का चाहते हैं लड़की नहीं चाहते हैं कुछ लोगों के साथ क्य यह तो खेल अलग बात हो गई कोन क्या चाहता है लेकिन जो मुझे सवाल पूछा गया है मैं आपको उसके बारे में बताना चाहती हूं गरवस्ता के दुरान हमारे सरीर में बहुत सारे बदलाव होते हैं सबसे ज़्यादा होते हैं हमारे हार्मोन हमारे सरीर में काफी जादा बदलाव होने लग जाते हैं और दोस्तों बहुत सारे लोग पता कर लेती हैं कि कि आने वाला बच्छा होगा लड़का होगा होगी कि अने बच्छा होगा या फिर लड़की होगी होगी क्योंकि आपको पता है इंडिया में जाता लोग लड़की को ही चाहते हैं इस होजे से भारा सरकार में इस बात पर कानून बनाए गया है रोक लगाई गयी है कि कोई भी इनसान किसी तरह की से पता ना कर पाए कि उने वाला बच्चा क्या है तो ये बात आपको समझनी होगी आप चाहते हैं बड़ा दो कहते हैं या जिए ले ऊ verses होजाने को लड़का होगा आपको है कि लड़का होंगा हर्वा है जो दिक्कते आएंगे वो राइट साइड आएंगी ऐसे कहा जाता लेकिन दोस्तों कर मैं आपको सच्छा ही बताऊं तो ऐसा कुछ भी नहीं है आप बोलोगे ऐसा क्यों दोस्तों कि देखें मैं खुद का अपना प्रसनल एक्सपरियंस बताती हूं फिर आप यह मत कहना मतबात है जायागा और लड़का कि sudah रहता तो जिसको जानकारी हो वह てो यह को बसandelion की सब्सक्राइब तो दिख चलित जा करने का मैं प्रेगनेंट हूं तो आप पता है जाहता हमाया होती है या अपना लड़का चाहती ऐसी बात नहीं है कि मैं आपको गलत बोल ली और लेड़ी जो पर पोते का ही दबाब होता है, सही बात तो यही है, देकिन दोस्तों आज़कल के जमाने में जो आज़कल की जन्यू ज़र्मरेशन है, वो इन चीजों को ज़्यादा नहीं मानते, लेकिन पुराने लोग बहुत मानते थी, ये बात को आप भी मानते होंगे, तो क्या होता था? कि मेरे जो मम्मी है ये मेरे स्स WEcke पूछती जाभ और तुम्हें किस तरका पैर का में इतुत ही तुम्हें किस तरफ फील होता है? वह होता है? अपलाना होता हुता है मेरे मम्मी कहती थी, मैं जुभ तुम्हें राइट सै Boy करता है तुम्हें ग JUDGE होगा और मुझे बाद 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 पूछती थी कि तुम्हें किस तरफ सोने का मन करता है तुम्हें किस तरफ पैर उठाने का मन करता है तो मैं कहती थी मम्हें ऐसे कुछ भी निये कि दर मन करता है लिगों कहती थी कर राइड साइड करें इसको मतलब लड़का है और मुझे पता त तरह बोग से लड़की होता तो मुझें आहए लड़की तरफ हुआ जिस तरह जादा लड्की भाएंससा gener य हूगнут Planning फिर से लड़की हो गई, लड़की हो गई उसका नामकरन था तो मैं घर पे गई उनके, उन्होंने बोला कि भाबी अब तो ना हमें फिर से बेबी करना परेगा, क्योंकि अभी तक तो लड़का हुआ नहीं है, और अब सासो मा जो है, वो कह रहे हैं, कि जब तक लड़का नह पच्छर किया यह कि प्मिन फिर्स वाıllा हम भी तो सबूच pots बढ़ियो तो किस तरय मुझे पील होता था कि दो से अजैंड गयने से ज्छां कि मिल्टेशा को निंद लडगा में तो फूसे पूचा है दो clip sì तरह पैर भी सूज गे थे और उसका जो बेवी था उसे वो लेफ्ट साइड उसे फील होता था जादा तर मैं अच्छा मैं इस बार क्या होगा इस बार मुझे उल्टी बिल्कुल भी नहीं हुई और ना मेरे पैर सूजे और मुझे फील जो होता था दाइं तरह था था मैंने मैं भी खुषती चलो सब बता रहे हैं लड़का होगा तो भगवान करें लड़का हो जाए लेकिन देगो वहां भी लड़की हो गई और वह बहुता रो भी रहती पर इसान भी थी क्योंकि आपको पता है बेबी करना इतना आसान नहीं होता बहुत मुश्किल होता है तो अ आप यह बताईए कि इस बात में सच्चा ही कहां तक है तो इस बात में कुछ भी रही नहीं है हाँ मैं मानते हुए ज़्यादा तर हो सकता है बहुत सार लेडियों के साथ ऐसा होता होगा कि उन्हें लड़का होने पर दाईं तरफ फील रहता होगा लेकिन मेरे कैस में या कि जो रिस्तदार उसके किस में ऐसा बिलकुल भी नहीं है तो आप इस बात को मानना चाहिए तो मान सकते हैं अगर आपको लगेगी मानना नहीं तो मत मानिए जो भी सोचना है आप सोची बस दोस्तों मैं आपसे यह कहना चाहती हूं और आपका सवाल जो यह है कि लड़का कि आपको इस बात को बिलकुल ना मने कि लड़का लड़की यह ऐसा कुछ भी नहीं है वांके दोस्तों आयो कि आपको वीडियो प्रसंत आया होगा आया को लाइक करना बिलकुल ना भूले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजे और कुछ भी पूछना चाहते हैं कमेंट केजिए और मैं आप लोगों से मिलती हूं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई अपना धियाना की अपने बचों का धियाना की और नमस्ते थैंक यू